दीपों के पर्व दीपावली की सुरुवात होने ही वाली है। इस बार धन्तेरस का त्योहाद 23 अक्टूबर को पड़ रहा है। हाला कि कुछ लोगों में 22 तारिकों भी इसको मनाने के परिचे परथा है। धन्तेरस का काफी बड़ा मैत्व होता है। वैसे तो अधिकांस लोग इसे खरीदारी का पर मानते हैं। माना जाता है कि इस दिन खरीदारी करने से भी सुक सम्रिदी में प्रति होती है। साथ ही मा लक्षमी प्रसन होती है। जोतिष के अनुसार इस दिन माता लक्षमी और धन्वंत्री की पूजा होती है। इस दिन सो दन दानने से बरा रहता है और जीवन की सभी समस्षाइ समावत हो जाती है ऐसे ही एक उपाय को आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप एक बर से सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जैमातादी जैमालक्षमी अवश्य लिगते तो आए जानते हैं ये क्या है वे उपाय जिसे करने से आपके घर में धन दानने की विर्दी तो होगी साथ ही आपको भागे बीचमक उठेगा नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में दोस्तों हर सुपकाम में चावल का उपयोग होता है अगर आप आर्थिक तंगी से गुजर रहे हैं तो चावल का ये उपाय जो आज की वीडियो में हमां को बताने वाले हैं एक बार इसे अपना कर देखिए दोस्तों जोतिस शास्तर में गरीबी दूर करने के लिए बहुत से कारगर उपाय बताये गए हैं इन उपायों को अपनाने से सभी प्रकार के ग्रेबादाये तो दूर हो जाती है साथ ही हर प्रकार की जन्मों जन्मांतर की गरीबी भी मिट जाती है यदि किसी वज़े से धन प्राप्ती करने में कोई समस्या रही है तो आज इस वीडियो में बताए रहे उपाय को अपनाए और सभी परिशानियों को दूर कर ले यदि आप भी किसी गरेबादा से पीडित है और अपने पर्स में आर्थिक समय तक अगर आपके पर्स में कोई पैसा नहीं टिकता है तो आर्थिक समस्या को दूर करने के लिए यह उपाय बहुत ही कारगर है पूजन में अक्षत का उपयोगा निवारे होता है किसी भी पूजा के समय गुलाल, हल्दी, अभीर और कुमकुम अर्पित करने के बाद अक्षत जरूर चड़ाय जाते है दोस्तो अगर किसी पूजा में अक्षत ना हो तो पूजा पूण नहीं माने जाती है सास्त्रों के अनुसार, पूजन, कर्म, धर्म, आदी में चावल का काफी बड़ा महत्व है देवी देवताओं को तो इसे समर्पित किया ही जाता है साजी तांतरिक क्रियाओं में भी इसका उपयोग किया जाता है यहां तक कि जब किसी व्यक्ति को तलक लगाया जाता है तब भी अक्षत का उपयोग किया जाता है अक्षत के उपयोग करके आप घर की दर्दता को दूर कर सकते हैं और घर में हमेशा के लिए सुक समर्दी और लक्षमी का आवाहान कर सकते हैं बस आज की वीडियो में हम यही जानेंगे कि कैसे यह किया जाए कि आपके घर में हमेशा के लिए लक्ष्मी विराजमान हो जाए और सुक्सम्रदी का वास हमेशा के लिए हो। दोस्तो अक्षत यानि की जो खंडित ना हो, अक्षत यानि की चावल, दोस्तो आपको ऐसे चावलों का प्रयोग करना है, जो की खंडित ना हो, यानि टूटे भूटे ना हो, साबुत चावल हो, साब सुत्रे चावल होने चाहिए, ऐसे चावलों को अगर आप शिवलिंग प बतलना चाते हैं या फिर प्रमोशन करवाना चाते हैं तो आप थोड़े से चावलों को लेकर उसे उबाल ले उबाल लेने के बाद उसमें थोड़ी सी देशी खांड मिला दे इस प्रकार से मीठे चावल बना कर अपने घर की छत पर या फिर खुली जगा पर डाल कर कोवे को खिला दे आप देखेंगे कि आपके नोकरी में बड़ोत्री होगी प्रमोशन बनने के योग बनेंगे और जिन ब्यक्तियों के पास नोकरी नहीं है उन्हें नोकरी लगने के योग बनेंगे दोस्तों अगर आपके पास पैसों की तंगी है तो आधा किलो चावल लेकर किसी एकांत शिविलिंग पर उन्हें चड़ा दे इन चावलों में से केवल आपको एक मुटी चावल ही चड़ाने हैं बाकी के बचे हुए चावलों को किसी जरूरतमंत या पर किसी गरीब यक्ति को दान कर दे यह उपाय अगर आप पूर्णिमा के द्वाद किसी भी दिन करते है तो आपको इसका लाब देखने को मिलेगा यह क्रिया आप लगातार पांच बार करें यानि पांच दिन लगातार करें घर में पैसा आना सुरू हो जाएगा दोस्तों चावलों से केवल आतिक तंगी ही नहीं बलकि पितर दोस को भी दूर कर सकते हैं यदि आपके घ्रे नक का आशिरवाद आपको प्राप्त होगा और आपके रुके वे सभी काम बनने लगेंगे दोस्तों अगर आपके घर में बच्चे हैं जो की पढ़ाई में आप उनकी सबलता प्राप्त करवाना चाहते हैं तो उनकी बुद्धी को तेज करने के लिए आप गणेज भगवान क तो एक मुठी चावल चड़ा दें ऐसा कारे आप लगाता नौ दिन तक करें आश्चर जरक रूप से बच्चों की बुद्धी का विकास होने लगेगा दोस्तों अगर आप अच्छानक से धन प्राप्त करना चाहते हैं मन्चाहा धन प्राप्त करना चाहते हैं तो आप नमो भगवते वासुदेवाए इस मंतर का पूरे 108 बार यानि की एक माला जाब करें जाब करने के लिए आप तुलसी की माला का ही प्रयोग करें अथ्वा अपने उगलियों पर गिने उसके बाद आप इस हल्दी की गांट को उठाकर अपने घर में मौजूद चावलों के दब्बे में इसे गार दें यह उपाय इतना प्रवावशाली है कि कुछी समय में आपके घर की तुजोरियों को भर देता है तो दोस्तों आज की वीडियो में केवल इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और ने वीडियो के साथ तब तक करें दे में धाज़ा सब्सक्राइब कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जये बजरण बली